हेलो फ्रेंड्स, मेरा नाम सौरभ केशरी है और बहुत बहुत स्वागत है आप सभी का हमारे नए यूट्यूब चैनल जिसका नाम है power house of physical education concept. दोस्तों, इस चैनल पर मैं आपको लगातार यूपी टीजीटी और पीजीटी से रिलेटेड सब्जेक्ट की तैयारी करा रहा हूँ। सिर्फ यूपी टीजीटी पीजीटी नहीं, डी ट्रिपल एस बी से भी तैयारी करा रहा हूँ और मेरा जो क्लासेस है वो फुल कॉन्सेप्ट पे चलता है। पहले यहाँ पे मैं कॉन्सेप्ट क्लियर करने की कोशिश करता हूँ, क्योंकि मेरा मानना है कि जब तक आपका कॉन्सेप्ट क्लियर नहीं होगा तब तक आगे के आप क्वेश्चंस को लगा नहीं सकते हैं। तो क्वेश्चंस को रटने से अच्छा है कि आप अपने कॉन्सेप्ट को क्लियर करिए, क्योंकि मैंने देखा है Physical Education में बहुत सारे बच्चे सिर्फ क्वेश्चंस को रटना चाहते हैं, जिससे चाहते हैं कि वो उनकी, अ, नौकरी निकाल लें और एग्ज़ाम क्वालिफाई कर जाएं। तो मेरे हिसाब से ये गलत तरीका है और ये शॉर्टकट तरीका है जो कि हर जगह काम नहीं आएगा। मे बी हो जाए तो बहुत अच्छी बात है, लेकिन मेरा ये कॉन्सेप्ट है, अगर आप बनना चाहते हैं तो मैंने पिछले क्लास में स्पोर्ट ट्रेनिंग, हम लोग थ्योरी पार्ट पढ़ रहे हैं, स्पोर्ट ट्रेनिंग का मैंने मीनिंग, डेफिनेशंस, एम और प्रिंसिपल्स बता दिए थे और आज हम लोग स्टार्ट करेंगे उसके आगे का पार्ट जो कि बहुत मज़ा आने वाला है। तो चलिए तो स्टार्ट करेंगे। ये देख सकते हैं आप लोग कि हम लोगों ने स्पोर्ट ट्रेनिंग का मीनिंग, एम और उसके प्रिंसिपल मैंने बता दिए थे। ये प्रिंसिपल से भी सवाल आए हैं और केवीएस में कई बार सवाल आए हैं, इस बात का आप ध्यान दीजिएगा। एनवीएस में भी सवाल आते हैं। स्पोर्ट ट्रेनिंग सबसे टफ सब्जेक्ट माना जाता है Physical Education में। आइए आज हम लोग स्टार्ट करेंगे some इंपॉर्टेंट टर्म्स related to sport training. ठीक है, तो सबसे पहले पेन कॉपी ले लेते हैं, आप भी ले लीजिए। देखिए बहुत बड़े-बड़े टर्म्स को मैंने कुछ छोटे शब्दों में बताने की कोशिश की है, शायद आपको अच्छा लगेगा और बड़े कॉन्सेप्ट में समझना है तो मैं लाइव क्लासेस लेने वाला हूँ और आप वहाँ पे समझिएगा बड़े-बड़े कॉन्सेप्ट को। अभी क्या है कि छोटे में ही समझिए और कोशिश करते हैं। देखिए दो तरह के, मेरे माने आपसे दो तरह के विद्वान या दो तरह के अच्छे लोग होते हैं, दो तरह के टीचर्स को ज़्यादा लोग मानते हैं। एक जो छोटी सी बातों को बहुत बड़ा बता सकते हैं, एक छोटे से वर्ड पर दो दो चार चार घंटे लेक्चर दे सकते हैं, और एक वो जो इतने बड़े बड़े किताबों की बातों को चार चार पाँच पाँच किताबों की बातों को दो से तीन लाइन में समझा देते हैं। That is a good teacher. मेरे हिसाब से ये दो तरीके के टीचर अच्छे होते हैं। अब आपके हिसाब से कौन है मुझे नहीं पता, तो यहाँ पर मैं छोटे से समझाने की कोशिश कर रहा हूँ, क्योंकि मैंने सुना है कि बहुत सारे लोग स्पोर्ट ट्रेनिंग को पढ़ते हैं क्योंकि बहुत लेंदी है। तो चलिए आगे स्टार्ट करेंगे। तो सबसे पहला कुछ खेल से सम, प्रशिक्षण से संबंधित कुछ महत्वपूर्ण शब्दावलियाँ। तो सबसे पहले हम समझते हैं Load. Load का हिंदी मतलब होता है कार्यभार। तो Load मतलब क्या होता है, जब भी हम खिलाड़ी को कोई ट्रेनिंग दे रहे हैं और ट्रेनिंग के दौरान जब उसे कोई टास्क करा रहे हैं, टास्क में वो फिजिकल एक्टिविटी या कुछ भी हो सकता है, तो वो क्या हो गया उसके लिए, वो उसका, उसके लिए वो Load हो गया। अब उस Load, Load का इफेक्ट क्या होता है, उस Load का इफेक्ट ये होता है कि जो उसकी फिजियोलॉजिकल सिस्टम है, फिजियोलॉजिकल कैपेसिटी है, वो इंप्रूव होने लगती है। और Load it is a demand of physiological organs, biological necessity है, बात समझिए, ठीक है। तो Load किसकी डिमांड है, ये फिजियोलॉजिकल ऑर्गन्स की डिमांड होती है, वो अपने कैपेसिटी को इंप्रूव करना चाहते हैं, तो वो इसकी डिमांड करते हैं। तो Load का सिंपल मतलब आप ये समझिए कि जब हम कोई खिलाड़ी को ट्रेन कर रहे होते हैं और ट्रेनिंग के दौरान जब उसे हमने कोई टास्क दिया और वो चाहे वो फिजिकली हो या मेंटली हो, वही उसके लिए क्या है, Load का काम करता है। यहाँ पे और कोई भार नहीं, ज़रूरी नहीं कि वेट दे दिया तभी Load है। बहुत सारे बच्चों को मिसकंसेप्शन था कि Load का मतलब वही जो हमने दे दिया, आ, मतलब सिर्फ वेट दे दिया, वेट ट्रेनिंग में जिम वाले में, वो वेट, वेट Load नहीं होता है। यहाँ Load का मतलब है कोई भी तरह का टास्क आप Load में ले सकते हैं। आगे बताऊंगा और भी बहुत तरीके हैं, बहुत थोड़ा बड़े कॉन्सेप्ट में। पहले आगे बढ़ने से पहले कुछ कॉन्सेप्ट को समझना बहुत ज़रूरी है, इसलिए मैं इसको समझाने की कोशिश कर रहा हूँ। आगे आइए, नेक्स्ट बात करेंगे Load वॉल्यूम। तो देखिए हमने क्या किया कि हमने ट्रेनिंग के दौरान खिलाड़ी को जो टोटल Load दिया और टोटल Load के कुल अमाउंट को Load वॉल्यूम कहा जाता है। ठीक है, अभी हमने थोड़ा सा उसको दिया, ऐसे बोला कि तुम अभी यहाँ से वहाँ दस चक्कर मार लो, उसने मार लिया। उसके बाद बोला कि वेट ट्रेनिंग कर लो। तो इन सबको मिलाकर, जैसे कि उसको एक ट्रेनिंग सेशन में हमने पूरा काम कराया, उस ट्रेनिंग सेशन में हमने इधर कुछ अलग Load दिया, उधर कुछ अलग Load दिया, इधर कुछ अलग Load दिया, तो अलग-अलग टास्क को मिलाकर उसके पास कितना टोटल Load हुआ, उस टोटल Load को Load वॉल्यूम कहा जाता है। ठीक है, यानी कि एक्टिविटी के दौरान जो टोटल अमाउंट ऑफ Load होगा उसे हम Load वॉल्यूम कहेंगे। आइए यहाँ भी समझ लेते हैं। ट्रेनिंग के समय खिलाड़ी द्वारा किया गया कुल Load के योग को Load वॉल्यूम यानी भार का आयतन भी कहा जाता है। ठीक है, ये सिंपल सा हिंदी मतलब है, इतने इजी तरीके से मैं आपको समझा रहा हूं, आप इसको समझिएगा। नहीं समझ में आएगा दोबारा पूछिएगा, कॉल करके पूछिएगा, मैं उसको ही बताऊंगा आपको। चलिए नेक्स्ट बात करते हैं Intensity की। तो ट्रेनिंग में क्या होता है कि कोई भी एक्टिविटी को, एक्टिविटी को करने के लिए Intensity का यूज होता है। अब कैसे यूज होता है मैं इसको आपको बताना चाहता हूं। तो ये जो Intensity है ना, इसको सिंपल भाषा में कहते हैं तीव्रता। हिंदी में क्या कहते हैं? तीव्रता, यानी स्पीड ऑफ एफर्ट। तो आप कोई काम कर रहे हो या कोई टास्क आपको कराया जा रहा है तो आप अपने हंड्रेड परसेंट क्षमता का कितना प्रतिशत यूज करते हो, तो उसी प्रतिशत यानी कितने परसेंट स्पीड के साथ कर रहे हो। ठीक है, बहुत तेज करोगे तो हंड्रेड परसेंट एफर्ट लगा दोगे तो कोई भी काम आप उतने देर तक, जितने देर का टारगेट है उतने देर तक नहीं कर पाओगे। समझ में आया बात? तो इसके लिए क्या होता है कि कोच आपसे बोलता है कि आप अपने हंड्रेड परसेंट एबिलिटी का सिक्सटी परसेंट लगाइए, फोर्टी परसेंट लगाइए, फिफ्टी परसेंट लगाइए, ताकि वो काम जो हो वो लंबे समय तक, यानी कि जो दिए गए टारगेट तक अच्छी, मतलब जो टाइम दिया गया है, Load वॉल्यूम दिया गया है, उस समय तक आप उसको कर पाएँ, उस वो Load वॉल्यूम को आप पूरा कंप्लीट कर पाए। तो Intensity का मतलब होता है कार्य करने की तीव्रता। तो अपने वो तीव्रता हंड्रेड परसेंट एबिलिटी, आपकी हंड्रेड परसेंट एबिलिटी, जैसे कोई बच्चा है वो हंड्रेड मीटर रन को अगर हंड्रेड सौ मीटर उसको दौड़ाते हैं तो वो पूरे हंड्रेड परसेंट एफर्ट, एफर्ट के साथ दौड़ता है और बारह सेकंड में कंप्लीट करता है। एग्जाम्पल ले रहा हूँ, ठीक है, तो वो उसकी तो हंड्रेड परसेंट एफर्ट हुई ना। अब मैं उससे ये बोलूँगा कि तुम हंड्रेड मीटर जाना, लेकिन अपना हंड्रेड परसेंट एबिलिटी ना लगाकर सिक्सटी परसेंट एबिलिटी लगाना।
बात समझ में आया? तो ये 60% एबिलिटी के साथ वो जब काम करे तो उसे कहेंगे intensity of work, intensity, intensity of load या Intensity ऑफ वर्क। तो कोई भी वर्क करते हैं तो उसकी Intensity ट्रेनिंग के दौरान हमेशा कम रखते हैं, क्योंकि मैक्सिमम अगर आप 100% एबिलिटी के साथ करोगे तो आप तुरंत थक जाओगे। बात समझ में आया? तो यही चीज़ होती है, क्योंकि ट्रेनिंग में Intensity पर बड़ा ध्यान दिया जाता है। Intensity, क्योंकि जितना ज़्यादा तेज आप करोगे उतनी जल्दी आपकी एनर्जी कंज्यूम होगी और उतनी जल्दी आप थक जाओगे, लैक्टिक एसिड बॉडी फॉर्मेशन होने लगेगा। तो ये सारे प्रॉब्लम्स हो जाएंगे जिससे कि आप उतने देर तक, जितने देर तक Load वॉल्यूम रखा गया है कोच के द्वारा, वो आप कंप्लीट नहीं कर पाओगे। That is a process. आगे आते हैं, नेक्स्ट की तरफ चलते हैं Density के बारे में। Intensity हो गई यानी कार्य करने की तीव्रता, आप कितने तेजी से काम करते हो अपने 100% एबिलिटी का। और Density का मतलब मैं समझा देता हूं मैं आपको। Density का मतलब होता है कि जब हम कोई ट्रेनिंग ले रहे हैं या कोई ट्रेनिंग दे रहे हैं खिलाड़ी को, ठीक है, तो हम उसको कई सारे सेट में या रिपीटिशन में कराते हैं, या अभी एक अलग टास्क कराया और दूसरा सेशन में दूसरा टास्क करा रहे हैं। तो इन दो सेशन या दो टास्कों के बीच में जो हम रेस्ट देते हैं उस रेस्ट को ही कहा जाता है Density, यानी कि भार घनत्व, Load Density और Load Intensity भी कहते हैं इनको। तो मैंने सिंपल मतलब से यहाँ बताया, ठीक है। सिंपल मतलब में क्या है कि जब दो सेशन के बीच में आप क्या कर रहे हो कि ब्रेक दे रहे हो, तो ये आपका क्या हो जाएगा, Density, Load Density। आइए आगे चलते हैं। दो फेज के बीच में दिया गया आराम, recovery period rest between two phases of load. दो Load पीरियड चल रहा है और उसके बीच में हमने क्या दिया, आराम दिया। एग्जाम्पल ले लेते हैं, जैसे मान लो कि हमें क्या करना है कि मैंने आपसे बोला बाइसेप कर्लिंग करनी है, ये बाइसेप कर्ल करनी है। तो इस बाइसेप कर्ल में क्या होगा कि आप रॉड लेकर करोगे, तो मैंने बोला कि ए आपको 3 सेट्स करने हैं और 10-10 का रिपीटिशंस करने हैं। तो आपको क्या करना है कि पहले सेट में आपने 10 रिपीटिशन करने के बाद जब दूसरा सेट किया तो पहले और दूसरे के बीच में जब आपने थोड़ा सा गैप रखा, उसी गैप को Density कहा जाता है, जब आप रेस्ट ले रहे थे तब। क्योंकि आप पहले सेट में करोगे तो आपके हाथ भर जाएंगे और हाथ बहुत ज़्यादा मसल्स में वो हो जाएगा, ठीक है, तो लैक्टिक एसिड फॉर्मेशन हो जाएगा। तो ये तरीका है। आइए आगे की तरफ चलने की कोशिश करेंगे और कुछ अच्छा करने की कोशिश करेंगे। और अब हम देख लेते हैं नेक्स्ट, फ्रिक्वेंसी। फ्रिक्वेंसी का मतलब क्या होता है? फ्रिक्वेंसी का मतलब होता है कि जब एक ही टास्क को कई कितनी बार आप दोहरा रहे हैं। जैसे मैंने बोला आपको बेंच प्रेस करना है 10 रिपीटिशन, रिपीटिशन मतलब 1 2 3 4, तो वो 10 रिपीटिशंस आपकी क्या हो जाएगी, फ्रिक्वेंसी। तो ट्रेनिंग के दौरान जो आपको Load मिला, उस Load में जो आपको टास्क मिला है, उस टास्क को कितनी बार आपको परफॉर्म करना है एक सेट में, इसी को कहते हैं फ्रिक्वेंसी। क्या कहते हैं? फ्रिक्वेंसी। आइए समझते हैं, प्रशिक्षण के दौरान किसी कार्य को बार-बार दोहराने की प्रक्रिया को फ्रिक्वेंसी कही जाती है, यानी नंबर ऑफ रिपीटिशंस भी कहे जाते हैं। ठीक है, ये आपका हो गया। अभी आगे भी बहुत सारे हम लोग थोड़ा लेंदी में पढ़ेंगे, ये सब तो बहुत बड़े-बड़े चैप्टर्स होते हैं, बट आपके एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से आपको ये टर्म्स थोड़ा समझना पहले बहुत ज़रूरी है, तभी मैं आगे की चीज़ों को आपको अच्छे से समझा दूंगा। I hope कि आप समझ रहे होंगे। आइए नेक्स्ट बात करते हैं एडॉप्टेशन। तो यानी जो भी खिलाड़ी को Load दिया गया था वो Load क्या हो गया, उसके फिजियोलॉजिकल सिस्टम ने आसानी से एडॉप्ट कर लिया और फिर नए Load के लिए यानी नए टास्क के लिए तैयार हो गया। That is a, तो ये जो फेज था, ये फिजियोलॉजिकल सिस्टम का जो कैपेसिटी थी, इसी को हम एडॉप्टेशन प्रोसेस कहते हैं। ठीक है, तो ट्रेनिंग के द्वारा फिजियोलॉजिकल सिस्टम की कैपेसिटी का बढ़ जाना, यही होता है इनहेंसमेंट ऑफ फिजियोलॉजिकल स्टैंडर्ड। तो जब किसी की फिजियोलॉजिकल, जब हमने उसको Load दिया, यानी कि उसकी कैपेसिटी के थोड़ा सा ऊपर रख के हमने कोई टास्क दिया और उस टास्क से क्या हुआ, खिलाड़ी को कोई भी प्रॉब्लम नहीं हुई और उसके साथ उसकी परफॉर्मेंस बढ़ने लगा। जैसे मैं एग्जांपल लेता हूँ कि मैं किसी, कोई खिलाड़ी मेरे पास आया, मुझे कहा कि सर मुझे 5000 मीटर का रेसर बनाना है, 5000 मीटर्स मुझे दौड़ने हैं, इसका मुझे बताएं। तो सबसे पहले मैं बिगनर्स है तो सबसे पहले दे-, देखा कि पहले दिन वो 2 किलोमीटर दौड़ लेता है और 2 किलोमीटर में पूरी तरीके से थक जाता है, उसकी पूरी कंप्लीट हो जाती है। तो मैं उसके लिए टारगेट क्या रखूँगा, 2200 मीटर्स रखूँगा। ठीक है, यानी कि कुल 2200 मीटर रखूँगा। अब फिर उसके 2-3 दिन बाद मैं उसको क्या रखूँगा, 2400 मीटर रखूँगा। फिर 2 से 4 दिन बाद मैं 2600 रखूँगा। इस तरीके से करके मैं उसके Load को बढ़ाता रहूँगा, प्रोग्रेस करता रहूँगा। तो इसी में क्या है कि एडॉप्टेशन, जो मैंने देखा कि 2-3 दिन हो गया अडॉप्ट कर लिया, उसे कोई दिक्कत नहीं हो रही है, तो फिर मैंने थोड़ा सा Load और बढ़ा दिया। तो यही प्रोसेस को एडॉप्टेशन तभी आप, तभी आप बढ़ाएंगे जब एक Load अडॉप्ट हो जाती है, तभी आप दूसरा Load को बढ़ाते हैं। आइए आगे की तरफ चलते हैं और नेक्स्ट देख लेते हैं सुपर कंपनसेशन। ये बहुत अच्छा क्वेश्चन था, बहुत सारे एग्जाम्स में भी आया हुआ है और मेरे से यूपी डीजीटी के इंटरव्यू में पूछा गया था। मेरे, आ, जो इंटरव्यूअर थे उन्होंने पूछा था मुझसे सुपर कंपनसेशन, मैंने एक लाइन में आंसर दे दिया था इसका। उन्होंने पूछा था what is super compensation, मैंने बताया सक्सेसफुल एडॉप्टेशन ऑफ Load. जब आप बिना किसी प्रॉब्लम्स के आपने बॉडी, आपने जो आपको ट्रेनिंग के दौरान जो टास्क मिला, Load मिला, उस Load को आपने कंप्लीट कर लिया और आपकी कैपेसिटी बढ़ गई, that is a super compensation. एक वर्ड यूज होता है, टर्मिनोलॉजी यूज होता है, और Physical Education में लगभग 40 टू 50% टर्म, टर्म है, टर्मिनोलॉजी मतलब शब्दावलियां हैं। अगर आप उनका मतलब समझ लेते हो तो आपको कभी भी कोई दिक्कत नहीं होगी। समझ में आया बात? तो ये चीज़ें हैं। तो Load का शरीर द्वारा एडॉप्टेशन यानी successful adaptation to load, that is super compensation.
आइए नेक्स्ट बात करते हैं skill की। तो skill का मतलब क्या होता है कि जब आपका ऑटोमोटाइजेशन हो जाए कोई भी मोटर एक्शन में, मोटर एक्शन मतलब कि किसी भी मूवमेंट्स में, मोटर मतलब मूवमेंट समझिएगा यहाँ पे, तो किसी भी मूवमेंट का जब ऑटोमोटाइजेशन हो जाए that is a skill. क्या हो गया ये यहाँ पे? skill हो गया। तो आइए इसको समझते हैं, skill का थोड़ा सा और अच्छे समझ लेते हैं skill को। देखिए skill को समझने के लिए क्या है कि आपको जो भी मूवमेंट्स आपने सीखा है, बचपन में सीखा था तो आपको खाना खाना नहीं आ रहा था, तो खाना खाना तो आपको आ नहीं रहा था, तो क्या हुआ कि आपने धीरे धीरे इसको सीख लिया। अब क्या हो जाएगा कि लाइट भी कभी चली जाएगी तो आपका खाना क्या होगा, वो मुंह में ही जाएगा, नाक में नहीं जाएगा, है ना। क्यों? क्योंकि हमारे बॉडी ने, ब्रेन ने और बॉडी ने आपस में मस्कुलर सिस्टम ने मिलकर एक ऑटोमेटाइजेशन, एक समझौता कर लिया है। और उस समझौते के अकॉर्डिंग जब तो ये क्या करते हैं, इसी ऑटोमेटाइजेशन इन skill को कई बार प्रैक्टिस के द्वारा, कई बार मेहनत करके सीखा जाता है, ठीक है। अब ये जो हमने skill को लर्निंग फेजेज हुआ है, skill एक्विजिशन फेजेज होते हैं, ये भी तीन पार्ट में होते हैं, ठीक है, तीन पार्ट में होते हैं। आगे वो पढ़ाऊंगा मैं, अभी आगे आएगा वो पार्ट थ्योरी। तो skill का मतलब क्या होता है कि जब आपके ब्रेन और मसल सिस्टम के बीच ऑटोमेटाइजेशन, जैसे आपने पहली बार साइकिल सीखा होगा तो कई बार गिरे होंगे आप, गिरने के बाद क्या, क्योंकि आपका क्या हो रहा था कि जो आपकी नज़रें थी वो बार बार पैंडल में जा रही थी, तो आपके ब्रेन सामने नहीं देख रहे थे, हैंडल कहाँ जा रहा था। तो ये चीज़ें क्या हुआ कि ये कोऑर्डिनेशन को सीखने में आपको कई दिन लगे होंगे, पंद्रह दिन, बीस दिन, एक महीना, उसके बाद आपने सीख लिया। तो उसके बाद क्या किया, आप सामने देखकर चला सकते हैं। अब आपका दोस्त जा रहा है आपके साथ साइकिल पे, आप उससे बातें करते हुए भी जा सकते हैं, है ना। तो क्यों ये क्या होता है, यही होता है कि आपके ब्रेन और आपके बॉडी के बीच एक समझौता हो जाता है, जो उस मोटर एक्शन जिसको आप बार बार प्रैक्टिस करते हो तो ऑटोमेटिक उसको आप अच्छे तरीके से करने लगते हो। तो ये होता है skill. आइए आगे बात करते हैं technique की। तो जब कभी भी मोटर एक्शन में, कोई skill में आपने साइंटिफिक लॉ को यूज किया, साइंटिफिक लॉ का मतलब कि मूवमेंट्स गलत नहीं किया है, वो मूवमेंट्स आपने साइंस के बेसिस पर, जो साइंस के लॉ होते हैं, न्यूटन्स के लॉ होते हैं, जो यूनिवर्सल लॉज है, उस मैकेनिकल लॉ पे आपने उस मूवमेंट को परफॉर्म किया, तो that is a technique. वही क्या हो जाती है, technique हो जाती है। सीधी से मतलब है कि skill को जब आपने साइंटिफिक प्रोसेस से और साइंटिफिक तरीके से मैकेनिकल लॉ पर के हिसाब से किसी skill को परफॉर्म करते हैं, that is a technique. Simple सा मतलब है। आइए और अच्छे समझ लेते हैं इसको। किसी भी मूवमेंट को साइंटिफिक और मैकेनिकल पर परफॉर्म करना या perform any motor action with scientific laws, ठीक है। तो किसी भी मोटर एक्शन को जब हम साइंटिफिक लॉ पे परफॉर्म करते हैं तो that is a technique, ठीक है। तो जैसे skill को क्या होता है, जैसे आपने देखा होगा technique की सिखाई जाती है आपको, जैसे वॉलीबॉल में सिखाया जाता है, मान लीजिए आप वॉलीबॉल में आपको अंडर आर्म पास सिखाया जाता है, तो अंडर आर्म पास में क्या होता है कि आपको बताया जाता है कि दोनों पैर को ऐसे खोल के रखने हैं, आपका ये दोनों हाथ ऐसे होगा, पहले आपका लेफ्ट होगा, उसके नीचे ये हैंड राइट हैंड होगा, उसके बाद हम दोनों मिले होंगे। तो इस तरीके से जो आपको सिखाया जा रहा है कि जब बॉल आएगी तो आपके बॉडी को नीचे ले जाना है, क्योंकि फिर ऊपर आगे करके पैर फॉलो थ्रू में आगे ले जाना है। तो ये सब जो एक्शन या skill सिखाया जा रहा है, जो पैर फॉलो थ्रू में जा रहे हैं, वो क्यों जा रहे हैं? क्योंकि कहीं ना कहीं वहाँ पे वेट ट्रेनिंग और वेट आपका ट्रांसफ़र हो रहा है, ठीक है, क्योंकि आपकी बॉडी मोशन में है और जब तक आगे बॉडी नहीं जाएगी, ट्रांसफ़र ऑफ वेट नहीं करोगे, तब तक वो बॉल की कैपेसिटी के साथ नहीं जाएगा। तो ये सब चीज़ें जो बताई जाती है आपके skill में, यही दैट यही दरअसल क्या होती है, टेक्निक्स होती हैं। आइए नेक्स्ट बात कर लेते हैं strategy. एक बात होती है strategy की। strategy क्या होती है हम इसको समझ लेते हैं थोड़ा सा, ठीक है, बहुत बड़ा लेके नहीं चलूंगा, strategy को समझते हुए चलेंगे हम लोग। तो strategy मतलब क्या होता है कि अपोनेंट के प्लस पॉइंट और माइनस पॉइंट को देखकर जब हम पहले से ही प्री प्लान बनाते हैं, मैच खेलने से पहले एक प्लान बना लेते हैं कि अपोनेंट टीम के माइनस पॉइंट क्या है, अपोनेंट टीम का प्लस पॉइंट क्या है, तो उसके हिसाब को हम देखते हुए अपने मन में ब्लूप्रिंट ऑफ द मैच खेलने से पहले प्लान बनाते हैं। That is a strategy. क्या होती है ये? strategy है, ठीक है। आइए बात कर लेते हैं इसको। अपोनेंट को डॉज देने के लिए प्री प्लान मूवमेंट्स, पहले से ही हमने मूवमेंट्स हो सकता है या कोई प्लान भी हो सकता है, जरूरी नहीं है कि सिर्फ मूवमेंट्स हो, ये कोई भी प्लान हो सकता है। जैसे कल मेरा मैच, हम लोग इंडिया का मैच कल ऑस्ट्रेलिया से होने वाला है, तो हमको ये पता होना चाहिए कि ऑस्ट्रेलिया के टीम में कौन स्ट्रॉन्ग प्लेयर है, किसको कैसे आउट करना है। तो जो हम उसके लिए पहले ही अपने प्लेयर्स को तैयार कर देते हैं और रणनीति बताते हैं, that is a strategy. और ये मूवमेंट्स भी हो सकता है, ठीक है, ये प्लान भी हो सकता है टीम गेम में और मूवमेंट्स भी हो सकते हैं। तो pre plan of movements done to be counter and deceive to opponent, यानी कि क्या होता है कि अपोनेंट को डॉज देने के लिए, अपोनेंट को डॉज देने के लिए और काउंटर अटैक करने के लिए जब हम एक प्लान बनाते हैं और मूवमेंट्स करते हैं, that is a strategy. आइए नेक्स्ट समझ लेते हैं, और ये आज का रहेगा हमारा tactics. देखिए बहुत सारे बच्चे कंफ्यूज होते हैं strategy और tactics में, तो मैं बताना चाहूँगा जो tactics और strategy, strategy क्या होती है कि ये प्री प्लान्ड होती है, लेकिन tactics क्या होती है, जब आपकी strategy काम नहीं आती है और ड्यूरिंग द मैच आप कुछ ऐसे मूवमेंट्स करते हो जिससे कि अपने डॉज हो जाते हैं और वो सक्सेसफुल मूवमेंट होता है, that is a tactics.
आइए देख लेते हैं यहाँ पे अपोनेंट को डॉस देने के लिए खेल के दौरान बनाया गया तथा एग्जीक्यूट किया गया प्लान और एक्शन ही हमारा क्या होता है, tactics होता है। ये खेल के दौरान ही बनता है। जब आपकी strategy काम नहीं आती है तो फिर tactics आती है। Tactics में कई सारे ऐसे मूवमेंट्स होते हैं, कई सारे ऐसे skill के मूवमेंट्स होते हैं, तो आप उनको क्या करते हो कि अपोनेंट को गुमराह कर देते हो, अपोनेंट को थोड़ा सा परेशान कर देते हो, परेशानी में डाल देते हो। तो वही किया गया मूवमेंट्स आपके द्वारा गेम के में एग्जीक्यूट किया गया मूवमेंट्स skill के साथ tactics कहलाता है। आई बात समझ में? आइए और देख लेते हैं, ability to perform a specific movement to devise the opponent during game. ठीक है, हाँ, डिवाइस नहीं होगा, टू डिसीव होगा। यहाँ पे थोड़ा सा गलत हो गया स्पेलिंग का थोड़ा सा। हाँ, तो कहने का मतलब क्या है कि अपोनेंट को क्या करना है कि डॉस देना है। गेम के दौरान हमने कुछ एक्शन ऐसा कर दिया या कुछ ऐसा जैसे प्लान हमको मिला और हमने इस तरीके से चीज़ें कर दी गेम में, तो जो ड्यूरिंग the game कर रहे हैं ना, वही हमारा क्या है, tactics है। आइए आगे की तरफ चलते हैं और नेक्स्ट देख लेते हैं। एक होता है next acclimatization, that is acclimatization. Acclimatization का मतलब होता है कि जब आप हाई एल्टीट्यूड पे जाते हो, हाई एल्टीट्यूड का माना जाता है 3000, यानी जमीन से, धरती के तल से 3000 फीट ऊपर जाकर आप प्रैक्टिस करते हो तो उसे कहते हैं हाई एल्टीट्यूड ट्रेनिंग मेथड। इनके द्वारा आपका हाई एल्टीट्यूड ट्रेनिंग के द्वारा क्या हो गया, एडॉप्टेशन हुआ है Load का, तो उसे हम क्या कहेंगे, एक्लिमेटाइजेशन कहते हैं। ठीक है, ये क्वेश्चन आया हुआ था आपके यूपी टीजीटी में, एक्लिमेटाइजेशन क्या होता है। नेक्स्ट होता है overload. तो आइए समझ लेते हैं overload का मतलब क्या होता है। तो वही जो ट्रेनिंग के दौरान खिलाड़ी को मिला, जो टास्क मिला, वो उसके लिए क्या हो गया, वो Load हो गया। अब वही Load क्या हो गया कि खिलाड़ी के बॉडी अडॉप्ट नहीं कर पा रही है और उसमें कुछ उसने रिएक्शंस कर गए, जैसे खिलाड़ी को प्रॉब्लम हो गई, खिलाड़ी को बुखार आ गया, खिलाड़ी थक गया, खिलाड़ी की प्रॉब्लम आने लगी, तो उसके फिजियोलॉजिकल सिस्टम की कैपेसिटी नहीं थी उस Load को अडॉप्ट करने की, तब हम वहाँ पे जज करेंगे that is a overload. ठीक है, तो overload होना हो गया उसको, तो क्या हुआ कि जो खिलाड़ी को टास्क मिला था वो टास्क उसकी बॉडी ने सक्सेसफुल अडॉप्ट नहीं किया, that is a overload. तो ये सिंपल सा मतलब होता है overload का। बहुत सारे इसके अंदर भी और चीज़ें आती है, मैं उतना डीप नहीं जा रहा हूँ, बस आपको ये समझा रहा हूँ कि चीज़ें आपको समझ में आनी चाहिए, ताकि जब हम आगे आपको पढ़ाएँ ट्रेनिंग के बारे में तो आपको कोई भी कंफ्यूजन आपके लिए ना बना रहे। तो चलिए मिलते हैं नेक्स्ट टॉपिक में, और अगर अच्छा ही लगेगा तो मैं बहुत ही जल्द लाइव क्लासेस की तैयारी कर रहा हूँ, कोशिश कर रहा हूँ कि आपको लाइव पढ़ाऊँ ताकि जो भी प्रॉब्लम्स आपको हो वो आसानी से सॉल्व कर सकूँ मैं और किसी तरह का कोई प्रॉब्लम ना हो, ठीक है। और अगर आप मेरी मदद करना चाहते हैं तो बस इस मेहनत का एक ही कारण है कि आप ज़्यादा से ज़्यादा वीडियो को शेयर करिए, दोस्तों को बताइए, फ्री ऑफ कॉस्ट चल रहा है, लोग पैसे लेकर पढ़ाते हैं, मैं ऐसा कुछ भी नहीं करना चाहता। मैं चाहता हूं कि आपको सही और सही ज्ञान मिले और सही चीज़ें आप सीखें ताकि जल्दी आप तरक्की कर सकें। Thank you, thank you very much.